Good morning everyone. सो आज इस सेवन डे चैलेंज का फोर्थ डे है। ये सेवन डे चैलेंज क्या है? ये चैलेंज है कि आप जो कोई भी Hindi current affair series follow करते हैं आप उसको देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिए और फिर दोनों में जो डिफरेंस है उसको समझिए कि आप कहाँ कम टाइम में ज़्यादा एग्जाम ओरिएंटेड इंफॉर्मेशन अटेन कर सकते हो और कितना इस वीडियो के दौरान ही उसको बार बार रिवाइज किया जाता है। सो, आज फोर्थ डे है ये seven day challenge. Now let's start. First question है, हाल ही में रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने किस संस्था के साथ पार्टनरशिप की है जियो हैजार्ड मैनेजमेंट के लिए? सबसे पहले जियो हैजार्ड मैनेजमेंट क्या है? जियो हैजार्ड मैनेजमेंट का मतलब है जैसे जो नेशनल हाईवेज हैं या कोई भी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहां पर अगर लैंडस्लाइड होती है तो किस तरीके से चीजों को और सेफ बनाया जा सकता है। लैंडस्लाइड का क्या मतलब है? लैंडस्लाइड का मतलब है कि जमीन का खिसक जाना और कोई भी नेचुरल कैलेमिटी है उनसे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान ना हो, इसके लिए रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने डीआरडीओ के साथ कोलैबोरेट किया है। डीआरडीओ क्या है? यह है defence research and development organisation. DRDO ministry of defence के अंडर में है। प्रेजेंट डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह। और डीआरडीओ की लेबोरेटरी है एक डीजीआरई। डीजीआरई क्या है? Defence geo informatics research establishment. So ये laboratory ministry of road transport and highways को इस काम में मदद करेगी। रिसेंटली डीआरडीओ न्यूज में था रक्षिता के कारण। रक्षिता एक बाइक एम्बुलेंस है और रिसेंटली डीआरडीओ ने ये एम्बुलेंस सीआरपीएफ को दी है। सीआरपीएफ क्या है? सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। ये एमएचए के अंडर में आती है। एमएचए है गृह मंत्रालय। प्रेजेंट गृह मंत्री हैं अमित शाह। इसके अलावा डीआरडीओ एक और इवेंट के कारण न्यूज में था, ये है शो। सो रिसेंटली डीआरडीओ ने इस एस डब्ल्यू डब्ल्यू को टेस्ट किया है। एस डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है? स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन। इसके अलावा डीआरडीओ इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि फर्स्ट जनवरी को डीआरडीओ डे के तौर पर मनाया जाता है और इस बार डीआरडीओ का सिक्सटी थर्ड फाउंडेशन डे था फर्स्ट जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने लोकायुक्त बिल में अमेंडमेंट किया है ताकि हाई कोर्ट के जजेस को भी लोकायुक्त के पोस्ट पर नियुक्त किया जा सके? सो ये काम किया है गोवा ने। एक्चुअली एक एक्ट है लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013। उस एक्ट के हिसाब से सेंट्रल लेवल पर यानी यूनियन लेवल पर लोकपाल होंगे और स्टेट लेवल पर लोकायुक्त होंगे। इनका काम क्या है कि किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय के खिलाफ अगर कोई करप्शन एलिगेशंस हैं यानी भ्रष्टाचार के आरोप हैं तो ये उन मामलों की जांच करवाएंगे। अब लोकपाल है वो सेंट्रल लेवल पर होगा और लोकायुक्त है वो स्टेट लेवल पर होगा। अब जो स्टेट लेवल पर लोकायुक्त होते हैं उनके लिए कंडीशन है कि या तो वो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हों या फिर वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हों। गोवा ने इसमें एक और कंडीशन ऐड कर दी कि अगर वो हाई कोर्ट के जज भी होते हैं तो भी उन्हें लोकायुक्त के तौर पर अपॉइंट किया जा सकता है। यानी कि चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हो या हाई कोर्ट के रिटायर्ड चीफ जस्टिस हो या हाई कोर्ट के जज हो, उन्हें लोकायुक्त के तौर पर अपॉइंट किया जा सकता है। गोवा की बात करें तो गोवा के प्रेजेंट मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। रिसेंटली वो इसलिए भी न्यूज में थे क्योंकि उन्होंने एक किताब को लॉन्च किया था। एक किताब है Manohar Parrikar off the record और इस किताब के ऑथर हैं वमन सुबह प्रभु। रिसेंटली गोवा इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि 19 दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे के तौर पर मनाया गया। तो अभी हमने दो दिन कवर करे, पहला फर्स्ट जनवरी जो कि डीआरडीओ डे है, सेकंड जो हमने कवर किया है वो है 19 दिसंबर जो कि गोवा लिबरेशन डे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पब्लिक सेक्टर यूनिट ने हिमाचल प्रदेश के साथ टाई अप किया है ताकि हिमाचल प्रदेश के हिली एरियाज हैं यानी पहाड़ी जो क्षेत्र हैं वहां पर टेलीकॉम कनेक्टिविटी को बेहतर बनाया जा सके। सो इसके लिए पावर ग्रिड ने Himachal Pradesh state electricity board के साथ टाई अप किया है। पावर ग्रिड क्या है? पावर ग्रिड एक पीएसयू है और ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर में है। ये टाई अप क्यों किया गया है? क्योंकि जो हिली एरियाज हैं यानी पहाड़ी क्षेत्र हैं हिमाचल प्रदेश के, वहां पर टेलीकॉम कनेक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है। तो अब पावर ग्रिड और Himachal Pradesh state electricity board मिलकर इस मामले में काम करें। हिमाचल प्रदेश एक और इवेंट के कारण न्यूज में था, यह है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स। ये इंडेक्स नीति आयोग ने लॉन्च की है और इस इंडेक्स के हिसाब से मेजर स्टेट्स हैं यानी जो बड़े स्टेट्स हैं उनकी कैटेगरी में कर्नाटक टॉप पोजीशन पर है इनोवेशन के मामले में। हिमाचल प्रदेश टॉप पोजीशन पर है नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स की कैटेगरी में, और जबकि दिल्ली टॉप पोजीशन पर है यूनियन टेरिटरीज के केस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कॉमर्स मिनिस्ट्री ने किस मंत्रालय के साथ टाई अप किया है देश में लॉजिस्टिक प्लानिंग को बेहतर बनाने के लिए? लॉजिस्टिक माने सामान को ट्रांसपोर्ट करना। सो इसके लिए कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्ट्री ने ministry of housing and urban affairs के साथ टाई अप किया है। कॉमर्स मिनिस्ट्री की बात करें तो रिसेंटली ये इसलिए भी न्यूज में थी क्योंकि नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी से संबंधित हाल ही में एक बैठक हुई थी। नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी क्या है? इसका उद्देश्य है कि अभी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है 14%, उसको 2022 तक 10% लेके आना। मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स की बात करें तो रिसेंटली ये न्यूज में थी क्योंकि इन्होंने पीएम स्वनिधि स्कीम लॉन्च की थी। ये स्कीम स्ट्रीट वेंडर्स के लिए है यानी जो रेहड़ी लगाते हैं उनके लिए है। तो इस स्कीम के तहत सरकार उनको लोन देगी और इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने के लिए जो नोडल अथॉरिटी है वो है सिडबी। अब सिडबी क्या है? यह है small industries development bank of India. क्या है? Small industries development bank of India और इसका मुख्यालय लखनऊ में, लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा बैंक पहला बैंक बना है जिन्होंने एसओएफआई के बेसिस पर डील्स पूरी की हैं। SOFR क्या है? Secured overnight financing rate. First thing first, जब दो बैंक्स यानी B1 और B2 को आपस में पैसे चाहिए हो और जब वो एक दूसरे से पैसे लेते हो, या कोई भी बैंक जब किसी दूसरे बैंक से पैसे लेंगे तो इसको बोलते हैं इंटरबैंक ट्रांजैक्शन, यानी दो बैंक्स के बीच ट्रांजैक्शन। जनरली होता क्या है कि कई बार बैंक्स के पास शॉर्ट टर्म के लिए यानी कुछ थोड़े टाइम के लिए पैसों की कमी होती है, इसलिए वो एक दूसरे बैंक से उधार ले लेते हैं। उधार लेंगे तो उन्हें इंटरेस्ट भी पे करना होगा और इंटरेस्ट डिसाइड होता है कुछ फैक्टर्स के बेसिस पर। अब इंटरेस्ट डिसाइड करने के तीन मेजर फैक्टर हैं। पहला है LIBOR, दूसरा है MIBOR और तीसरा है SOFR। LIBOR का मतलब है London interbank offered rate. So ये ग्लोबल रेफरेंस रेट है शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स के लिए इंटरबैंक मार्केट में। इंटरबैंक का मतलब है जब एक बैंक दूसरे बैंक से पैसे लेता है शॉर्ट टर्म के लिए। दूसरा है MIBOR यानी ये मुंबई इंटरबैंक ऑफर्ड रेट है और तीसरा है ये SOFR। SOFR है सिक्योर्ड ओवरनाइट फाइनेंसिंग रेट। अब आपने एक मेजर डिफरेंस नोटिस किया हो, यहाँ, यहाँ पर SOFR में फर्स्ट पॉइंट है वो है सिक्योर्ड और LIBOR में फर्स्ट पॉइंट है unsecured. So please remember this difference. State Bank of India की बात करें तो recently State Bank of India इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि RBI यानी सेंट्रल बैंक ने तीन बैंक्स को DSIB का स्टेटस दिया है। DSIB यानी डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स। कहने का मतलब है ये तीन बैंक्स भारत की अर्थव्यवस्था के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अगर इनमें से कोई एक भी फेल होता है तो उसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा पूरे अर्थव्यवस्था। सो ये तीन बैंक्स हैं SBI, HDFC और ICICI। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था ने फिकल स्लज और septage management in urban areas पर एक किताब लॉन्च की है? सो ये लॉन्च की है नीति आयोग। अब जो अर्बन एरियाज में जो सेप्टेज टैंक होते हैं, सीवर होते हैं, उन सबको क्लीन करने के लिए क्या-क्या प्रॉब्लम्स है, क्या-क्या इश्यूज हैं, कहाँ-कहाँ हमें मशीन का इस्तेमाल करना चाहिए, इन सब मैटर्स से रिलेटेड हाल ही में नीति आयोग ने एक किताब लॉन्च की है और इस किताब में नीति आयोग के साथ पार्टनरशिप की है National Faecal Sludge and Septage Management Alliance ने। अब नीति आयोग क्या है? नीति आयोग एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है। एग्जीक्यूटिव बॉडी वो बॉडी होती है जो सरकार के एक्शन से डायरेक्टली बनाई गई है, यानी ना तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है ना ही ये किसी कानून के तहत बनाई गई। इन्हें सिर्फ सरकार के ऑर्डर से बनाया गया है, इसलिए इन्हें कभी भी खत्म किया जा सकता। तो इनको खत्म करने के लिए ना तो संविधान में कुछ चेंज करना होगा, ना ही किसी कानून को कुछ चेंज करना हो। नीति आयोग प्लानिंग कमीशन का सक्सेसर है। सक्सेसर का मतलब पहले प्लानिंग कमीशन होता था, अब नीति आयोग है। उसी लाइंस पर नीति आयोग के जो एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। एक्स ऑफिशियो यानी जो भी प्राइम मिनिस्टर होंगे वो बाय डिफॉल्ट नीति आयोग के चेयरपर्सन होंगे। रिसेंटली नीति आयोग इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि इन्होंने डीजी बॉक्स लॉन्च किया है। डीजी बॉक्स क्या है? इंडिया का पहला इंडिजीनियसली डेवलप्ड यानी भारत में तैयार किया हुआ digital storage platform. Digital storage platform का क्या मतलब है? जैसे आप गूगल ड्राइव है, वन ड्राइव है, ये सब डिजिटल स्टोरेज प्लेटफॉर्म है, यानी कि आप इन पर अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो ऑनलाइन स्टोर कर सकते हो या आपकी कुछ जो भी इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं उनको आप ऑनलाइन स्टोरेज कर सकते हो। सो, ऐसा ही एक स्टोरेज प्लेटफॉर्म नीति आयोग ने भी रिसेंटली लॉन्च किया है, ये है डीजी बॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलास्का के Arctic national wildlife refuge area में ऑयल और गैस से संबंधित नई लीज पर हाल ही में किस देश ने रोक लगा दी? सो ये देश है यूएसए। एक्चुअली ये एरिया है वो वहां के जो लोकल लोग हैं उनके हिसाब से सेक्रेड है, सेक्रेड इन द सेंस कि ये एरिया उनके लिए पवित्र है और वहां की जो लोकल कम्युनिटी है उनका नाम है ग्विचिन। सो हाल ही में यूएस के नए राष्ट्रपति ने उस एरिया में ऑयल और गैस की नई लीज पर रोक लगा दी। यूएस के नए राष्ट्रपति हैं जो बाइडन। हाल ही में उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर साइन किए हैं जिससे यूएसए पेरिस डील को फिर से ज्वाइन करेगा। पेरिस डील क्या है? ये एनवायरमेंट से संबंधित है। इससे पहले जो यूएस के राष्ट्रपति थे वो थे डोनाल्ड ट्रंप और उन्होंने ये फैसला किया था कि यूएसए इसका एक हिस्सा नहीं होगा, लेकिन अब न-, जो नए राष्ट्रपति आए हैं उन्होंने वापस से ज्वाइन करने का फैसला किया है। पेरिस डील कोप 21 के दौरान साइन की गई थी। कोप क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ये पेरिस में हुई थी। कोप 25 है वो स्पेन में हुई थी, मैड्रिड में। और कोप 26 यूके में होनी है, ग्लासगो में। ग्लासगो यूके में है। यूके इस बार जी सेवन समिट का भी होस्ट है हाल ही में, इसीलिए यूके ने इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया को भी इनवाइट किया था। जी सेवन सात देशों का एक समूह है। पहले ये जी एट हुआ करता था, लेकिन रशिया के बाहर निकलने के बाद ये जी सेवन ग्रुप है। Now coming back to original question, so USA ने अब डब्ल्यू एच ओ को भी ज्वाइन करने का निर्णय लिया है। डब्ल्यू एच ओ है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा यूएसए ने हाल ही पर, हाल ही में कीस्टोन पाइपलाइन पर भी रोक लगा दी है। कीस्टोन पाइपलाइन यूएसए और कनाडा के बीच एक पाइपलाइन है। यूएस कनाडा हाल ही में यूएसएमसीए के कारण भी न्यूज में थे। यूएसएमसीए एक ट्रेड एग्रीमेंट है तीन देशों के बीच, कनाडा, यूएसए और मैक्सिको। ये नाफ्ता का सक्सेसर है, यानी पहले नाफ्ता नाम का एक ट्रेड एग्रीमेंट हुआ करता था, अब इन तीन देशों ने ये नया ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है। नाफ्ता का फुल फॉर्म क्या है? North American Free Trade Agreement. इसके अलावा एक और ट्रेड एग्रीमेंट न्यूज में था, यह है RCEP, Regional Comprehensive Economic Partnership. इस पार्टनरशिप में इंडिया अभी मेंबर नहीं है। कमेंट बॉक्स में बताइए कि चाइना इस ट्रेड एग्रीमेंट में एक पार्टनर है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम क्या है जिसमें Indian army, navy, air force और कोस्ट गार्ड सब शामिल होंगे? सो, इसका नाम है एक्सरसाइज कवच। ये एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसमें Indian army, Indian navy, Indian air force और इंडियन कोस्ट गार्ड शामिल होंगे और ये अंडमान एंड निकोबार कमांड के तहत होगी। अंडमान एंड निकोबार कमांड देश की अकेली जॉइंट सर्विस कमांड है। जॉइंट सर्विस का मतलब है जिसमें सभी सर्विस एक साथ हो, सभी सर्विस जैसे Indian army, navy, air force, ये सब सर्विसेज एक साथ हो। सो, अगर क्वेश्चन हो कि इंडिया का अकेला जॉइंट सर्विस कमांड कहाँ है तो ये है अंडमान और निकोबार कमांड। इसके अलावा अंडमान और निकोबार आइलैंड्स इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि हाल ही में इसको सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल से कनेक्ट कर दिया गया है, यानी समुद्र के रास्ते से यहाँ पर भारत के मेनलैंड हिस्से से केबल्स पहुंचाई गई है, जिससे यहाँ पर बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान की जा सके। इसके अलावा ऐसी ही एक केबल अब कोच्चि से लक्षद्वीप आइलैंड्स तक भी पहुंचाई जाए और इस प्रोजेक्ट का नाम है के एल आई प्रोजेक्ट, यानी कोच्चि टू लक्षद्वीप आइलैंड्स। ये भी सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल के लिए प्रोजेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस यूनियन टेरिटरी और स्टेट के सोशो इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट को रिलीज किया गया है? सो ये है दिल्ली। और इस रिपोर्ट के हिसाब से ये पाया गया कि 6 से 17 वर्ष की उम्र के जो बच्चे हैं उनमें से 10% ऐसे बच्चे हैं जो या तो स्कूल ड्रॉप आउट हैं, यानी अब उन्होंने स्कूल जाना छोड़ दिया है, या वो फॉर्मली कभी स्कूल गए ही नहीं। क्यों? क्योंकि उनके पास उतनी फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज नहीं है। रिसेंटली दिल्ली इसलिए भी न्यूज में था क्योंकि दिल्ली सरकार ने तमिल अकेडमी शुरू करने का निर्णय लिया। इसके अलावा दिल्ली सरकार ने कोंकणी अकेडमी शुरू करने का भी निर्णय लिया। तमिल एक क्लासिकल लैंग्वेज है। टोटल 6 भाषाओं को क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है। ये है तमिल, संस्कृत, कन्नड़ा, तेलुगु, मलयालम एंड ओडिया। सो ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम करेंगे news events. So first news event है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से रिलेटेड। रिसेंटली ये बैंक इसलिए न्यूज में था क्योंकि आरबीआई ने इस पर 2 करोड़ की पेनल्टी लगाई है क्योंकि इस बैंक ने फ्रॉड रिपोर्ट करने में देरी की है। आरबीआई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये बैंकिंग सेक्टर का रेगुलेटर है। प्रेजेंट आरबीआई गवर्नर है शक्तिकांत दास। आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है और स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का मुख्यालय लंदन में है जो कि यूके में, यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट है चिंतन बैठक। सो हाल ही में ये कॉन्फ्रेंस आयोजित करवाई गई थी। ये मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स, शिपिंग और वाटरवेज से संबंधित थी। ये कॉन्फ्रेंस गुजरात में हुई थी, गुजरात के कच्छ में। नेक्स्ट है one China policy. So one China policy China की एक पॉलिसी है जिसमें चाइना कहता है कि केवल एक ही चाइना है और ताइवान उसका हिस्सा है, जबकि ताइवान कहता है कि हम चाइना का हिस्सा नहीं है। हाल ही में ये पॉलिसी इसलिए न्यूज में थी क्योंकि जब नए राष्ट्रपति, यूएस के नए राष्ट्रपति जो बाइडेन का इनॉग्रेशन समारोह होना था तो उन्होंने काफी टाइम बाद पहली बार ताइवान को अलग से इनवाइट किया। सो ऑब्वियसली इससे चाइना खुश नहीं था क्योंकि चाइना के हिसाब से ताइवान उसका हिस्सा है, तो ताइवान को अलग से इनवाइट करने का तुक नहीं बन। नेक्स्ट है दलनवाला पुलिस स्टेशन। सो ये उत्तराखंड में है और ये इसलिए न्यूज में था क्योंकि ये उत्तराखंड का पहला चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन है। नेक्स्ट है विप्रो। सो रिसेंटली विप्रो इसलिए न्यूज में था क्योंकि ये मध्य प्रदेश सरकार का नॉलेज पार्टनर बन गया है। मध्य प्रदेश सरकार पावर सब्सिडी देने के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तहत बेनिफिट देने वाला देश का पहला राज्य बना है। नेक्स्ट है Ravi Gaikwad. So mister Gaikwad इसलिए न्यूज में थे क्योंकि वो Nelson Mandela world humanitarian award के लिए सेलेक्ट किए गए थे। नेक्स्ट है कोणार्क टेम्पल। सो ये सन टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, ये ओडिशा में है और हाल ही में ये इसलिए न्यूज में था क्योंकि ओडिशा सरकार यहाँ पर इस टेम्पल के ब्यूटिफिकेशन के लिए, यानी इसको प्रॉपरली मेंटेन करने के लिए और इसको और सुंदर बनाने के लिए कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क करवाए। नेक्स्ट है ओरा क्रेडिट कार्ड। सो ये एक्सिस बैंक की एक पहल है जिसमें इस क्रेडिट कार्ड के साथ जिसको भी ये इश्यू किया जाएगा उनको हेल्थ और वेलनेस फैसिलिटीज भी प्रदान की जाएंगी। नेक्स्ट है global fire power nations index. So हाल ही में ये इंडेक्स जारी की गई। ये इंडेक्स देशों की मिलिट्री स्ट्रेंथ को दिखाता है और इस इंडेक्स के हिसाब से यूएसए टॉप पोजीशन पर है, इंडिया फोर्थ पोजीशन पर है। नेक्स्ट है नरेंद्र चंचल। सो वो एक भजन गायक थे और हाल ही में उनका निधन हुआ है। लास्ट न्यूज है इंडिया साइंस सीरियल। सो ये एक ओटीटी चैनल है। ओटीटी का मतलब है ओवर द टॉप. ये विज्ञान प्रसार के द्वारा ऑपरेट किया जाता है और ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री की एक पहल है। हाल ही में ये इसलिए न्यूज में था क्योंकि इस चैनल ने दो साल पूरे किए हैं। रिसेंटली ये टर्म ओटीटी इसलिए भी न्यूज में थी क्योंकि इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री है वो अब ओटीटी प्लेटफॉर्म्स जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम इन सबको रेगुलेट करेगा। आईएनबी मिनिस्ट्री क्या है? यह है इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री। प्रेजेंट मिनिस्टर हैं मिस्टर प्रकाश जावड़ेकर, वो प्रेजेंट एनवायरमेंट मिनिस्टर भी हैं। सो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज इवेंट्स। अब कल का टेस्ट। सो फर्स्ट क्वेश्चन है रिपब्लिक डे परेड में पहली महिला फाइटर पायलट कौन होंगी? सो वो है भावना कंठ। नेक्स्ट है डेजर्ट नाइट 21 भारत और किस देश की एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है? सो ये इंडिया और फ्रांस की एक एक्सरसाइज थी जो कि राजस्थान में आयोजित करवाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स किस इंस्टीट्यूशन ने रिलीज की है? सो ये नीति आयोग ने रिलीज की। नेक्स्ट क्वेश्चन है पराक्रम दिवस किस फ्रीडम फाइटर के बर्थ एनिवर्सरी के दिन मनाया जाएगा? सो पराक्रम दिवस नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी के दिन मनाया जाएगा। ये 23 जनवरी को होती है। इस साल उनकी 125वीं बर्थ एनिवर्सरी है। उनका जन्म ओडिशा के कटक में हुआ था। नेक्स्ट है हाल ही में ministry of electronics and information technology ने किस कंपनी को अपनी प्राइवेसी पॉलिसी वापस लेने के लिए कहा है? सो रिसेंटली व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी से काफी हंगामा हुआ था, जिसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने कंपनी को अपनी प्राइवेसी पॉलिसी वापस लेने के लिए कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाबा किस देश में स्थित है? सो ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। ये एक क्रिकेट ग्राउंड है। इसका फॉर्मल नाम है ब्रिस्बेन क्रिकेट ग्राउंड। सो ये ऑस्ट्रेलिया का गढ़ माना जाता है। गढ़ यानी कि ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर लगभग सारे मैच जीतती है। हालांकि हाल ही में ये इसलिए न्यूज में था क्योंकि 32 साल में पहली बार ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर कोई मैच हारा है और इंडिया ने ये मैच जीता है। इसके साथ साथ इंडिया ने गावस्कर बॉर्डर ट्रॉफी भी जीती है दो एक से। नेक्स्ट है, हाल ही में आद्यार कैंसर इंस्टीट्यूट के चेयरपर्सन और फेमस ऑन्कोलॉजिस्ट का निधन हुआ है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है V Shanta. Next, startup advisory council के चेयरपर्सन कौन होते हैं? सो ये होते हैं कॉमर्स मिनिस्ट्री। सो ये होते हैं कॉमर्स मिनिस्टर। नेक्स्ट है ड्रैगन फ्रूट, जो हाल ही में न्यूज में था, वो किस एरिया का नेटिव स्पीसीज है? सो ये अमेरिकन रीजन का नेटिव स्पीसीज है। हाल ही में ये इसलिए न्यूज में था क्योंकि गुजरात सरकार ने इसका नाम बदलकर कमलम रख दिया है। ये गुजरात सरकार ने किया है और ये जो फ्रूट है ये अमेरिका का नेटिव स्पीसीज है। नेटिव स्पीसीज यानी कि वहां पर पाया जाता है कॉमनली और वहां इसे पिठाया के नाम से जानते हैं। सो ये थे कल के क्वेश्चंस। अब आज का टेस्ट। चिंतन बैठक किस मंत्रालय से संबंधित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है शाहीन थ्री जो कि एक बैलिस्टिक मिसाइल है वो किस देश से संबंधित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है सीसीआई किस मिनिस्ट्री के अंडर एक मिनी रत्ना कंपनी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है first Khelo India Zanskar winter sports festival है उसका वेन्यू क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ministry of science and technology का जो ओटीटी चैनल है उसका नाम क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हाल ही में जनरल पब्लिक को राशन देने के लिए डोर स्टेप डिलीवरी प्रोग्राम किस राज्य ने शुरू किया है? यानी कि घर घर राशन पहुंचाने के लिए प्रोग्राम किस राज्य ने शुरू किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है नॉर्थ अमेरिका में जो स्पीसीज प्रिडोमिनेंटली पाया जाता है वो अभी एक्सटिंक्शन होने की कगार पे है, यानी विलुप्त होने की कगार पर है। इस स्पीसीज का नाम क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए जो पहली वर्चुअल एक्सपो हुई थी वो किस सेक्टर से संबंधित थी? आज के क्वेश्चंस में मैंने कई पुराने क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए हैं ताकि आपको पुराना भी रिवाइज होता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है उस ऑटोमोबाइल फ्यूल का नाम क्या है जिसमें 20% इथेनॉल होगा और 80% गैसोलीन होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है सिनकानसन क्या है जो कि रिसेंटली न्यूज में था। नेक्स्ट है कुसकुस क्या है जो रिसेंटली यूनेस्को की कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया है। तो क्वेश्चन है कि कुसकुस किस एरिया का स्टेपल फूड है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हाल ही में किस देश ने पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को वापस से ज्वाइन करने का निर्णय लिया है? सो ये थे आज के most important questions. Thank you and that's all for.